लोकसभा चुनाव 2024 का बिगुल बज चुका है। सभी पार्टियां ज्यादा से ज्यादा सीटें जीतने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही हैं। चुनावी रणनीति के तहत NDA ने इस बार 110 मौजूदा सांसदों का टिकट काट दिया है। ऐसे में इस साल आम चुनावों में कई नए चेहरे देखने को मिल रहे हैं। ऐसा ही एक चेहरा है shambhavi choudhary का। चिराग पासवान की Lok Janshakti Party ने बिहार की समस्तीपुर लोकसभा सीट से इस बार उनको उम्मीदवार बनाया है। वो पहली बार चुनाव लड़कर राजनीति में डेब्यू करने जा रही हैं। ऐसे में ये सवाल गर्म है कि क्या चिराग पासवान ने उन्हें चुनावी मैदान में उतारकर कोई गलती तो नहीं कर दी। ऐसे में आइए आज इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि कौन है shambhavi choudhary और इस लोकसभा चुनाव में आखिर चिराग पासवान ने उन पर दांव क्यों खेला है। शांभवी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी मंत्री अशोक चौधरी की बेटी हैं। इसके अलावा वो पूर्ण आईपीएस अफसर कुणाल किशोर की बहू भी हैं। शांभवी के पति का नाम शायन कुणाल है। शायन पिछले कई दिनों से चिराग पासवान के संपर्क में थे। shambhavi choudhary के पहले जमुई से लोकसभा का टिकट मिलने के कयास लगाए जा रहे थे, मगर वहां से चिराग ने अपने बहनोई अरुण भारती को टिकट दिया है। ऐसे में शांभवी को समस्तीपुर सीट से टिकट दिया गया है। ये एससी सीट है। चिराग पासवान ने समस्तीपुर से नया चेहरा उतारने के संकेत पहले ही दे दिए थे। उन्होंने पिछले दिनों कहा था कि इस बार वो पार्टी तोड़ने वाले लोगों को टिकट नहीं देंगे, बल्कि संघर्ष के दौरान उनके साथ रहे नेताओं को मौका देंगे। हालांकि shambhavi choudhary हाल ही में एलजेपी से जुड़ी हैं, फिर भी चिराग ने उन पर भरोसा जताया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक 25 साल की shambhavi choudhary युवा होने के साथ ही काफी शिक्षित हैं। उन्होंने दिल्ली के मशहूर लेडी श्रीराम कॉलेज और दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पढ़ाई की है। इसके अलावा सोशियोलॉजी में उन्होंने पीएचडी भी कर रखी है। shambhavi choudhary सामाजिक कार्यों से जुड़ी रहती हैं। वो पटना के एक स्कूल की डायरेक्टर भी हैं। शांभवी के दादा महावीर चौधरी कांग्रेस के बड़े नेता रह चुके हैं और बिहार सरकार में मंत्री भी थे। उनके पिता अशोक चौधरी जेडीयू के वरिष्ठ नेता हैं और अभी नीतीश सरकार में ग्रामीण कार्य मंत्री हैं। अशोक कांग्रेस में भी रह चुके हैं। अब उनकी बेटी एलजेपी से राजनीतिक करियर शुरू करने जा रही हैं। shambhavi choudhary के पति का नाम शायन कुणाल है। शायन चर्चित आईपीएस अधिकारी रहे कुणाल किशोर के बेटे हैं। शायन और शांभवी की 2022 में शादी हुई थी। उनकी शादी में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी पहुंचे थे। शांभवी के पिता अशोक चौधरी सीएम नीतीश के बेहद करीबी नेता हैं।
अभी वो नीतीश सरकार में ग्रामीण कार्य विभाग के मंत्री हैं। जेडीयू नेता की बेटी के एलजेपी रामविलास के टिकट पर चुनाव लड़ने से राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई है और चर्चाएं तेज हैं कि क्या वो इस बार जीत हासिल कर पाएंगी या नहीं। इस खबर में बस इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें News Nation का डिजिटल प्लेटफॉर्म।